वेलकम टू रीड एंड लीड यूटूब चैनल आप सभी के लिए दोस्तो गुड न्यूज है गुड न्यूज है कि दोस्तों इंडियन आर्मी में ओपन रेली भरती आ गई है इस वीडियो मा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि किस किस पोस्ट पर इपकेंसी आई हुई है किस प्रवारि जानकारी समझ में आप आएगी आप यहां पर देश हैते हैं सबसे पहला हम बात करेंगे और किस प्रढीन कैसी आई हुआ है क्या मांग is यह यहां पर देश पर आपके कौलिफिकेशन दस भी पास मांगी गई है जदि आप दस भी पास है तब आप जो है जी डी की पोश्ट पर एपलाई कर पाएंगे अगली पोश्ट है दोस्तो आपकी सोलजर टेकनिकल लर्सिंग असिस्टेंट की आप यहां पर दे सकते हैं इसके लिए आपकी जो एज मांगी गई है वह साले सतर से तेश साल मांगी गई है हाइट आपकी इसमें जो है एक सतावन सेंटीमीटर मांगी है कौलिफिकेशन दोस्तो आपकी इसमें जो है बारवी पास मांगी गई है आपकी जो अगली पोश्ट है वो सोल्जर टेकनिकल की है जिसके लिए जो आपकी एज मांगी जाती है वो साड़े सत्रे से तेश साल मांगी जाती है जिसके लिए कौलिफिकेशन मांगी जाती है आपकी दोस्तो वो बारवी पास मांगी जाती है बारवी में दोस्तो आपके बस physics, chemistry, math होना चाहिए तब आप technical post पर apply कर पाएंगे अगली post है दोस्तो आपकी जो है soldier, clerk की, clerk में दोस्तो आपको जो हाइट में छूट मिल जाती है आप यहाँ पर देख सकते हैं, height आपकी कम मांगी गई है और आपकी दोस्तो जो qualification इसमें मांगी जाती है आपकी बारवी पास qualification मांगी जाती है बारवी में दोस्तो आपके पास जो है math होना चाहिए या art होना चाहिए, commerce होना चाहिए तब आप इस post पर apply कर पाएंगे टोटल आपके इसमें 50.000 सेंट रमबर होने चाहिए अगली post है आपकी जो है दोस्तो ट्रेडमेन की management की post पर आप 8 b पास से और 10 b पास से apply कर सकते हैं 10 b पास से आपको कफी सारी post देखने को मिलेंगी और दोस्तो आपको 8 b पास से इसमें स्री mash पोश्टे देखने को मिलेंगी जो हैं दोस्तो आपकी house keeper और maze keeper की इसमें दोस्तो percentage कोई भी matter नहीं होता आपकी कितनी भी परसेंटेज है दस भी में आठ भी में आप टेक्निकल पोश्ट पर अपलाई कर पाएंगे जिसके लिए उस जो आपकी एज मांगी जाती है वो साड़े सातरह से तेश साल मांगी जाती है यह दोस्तो आपकी पोश्ट थी और कौलिफिकेशन थी यदि दोस्तो इसको लेकर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट करें उसका दोस्तो जवाब आपको मिल जाएगा अब बात करते हैं कौन-कौन से जी लेके इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे यदि दोस्तो आपको इस ओफिसल नोटिफिकेशन को डाउलोड करना है तो डा करें बातों आपको नहीं मिल जाया है डाउलोड कर लेजिए अब बात करते हैं आपके ये रही भिःती बरत्वी पर होने वाली यहीं कहाँपर होने वाली है दोस्तों जो आपकी रेली भरती होगी वो 4 माई से 6 माई तक होगी यानि कि 4, 5 और 6 तीन दिन दोस्तों आपकी रेली भरती है चलने वाली है जो आपके दोस्तों फोम भरे जाएंगे वो 5 मार्च से स्टार्ट हो चुके है पांच मार्च से दोस्तो 18 अपरेल तक आपके फोर्म भरे जाएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको में जूम कर देता हूँ यानि मेगाली के दोस्तों जितने भी जिले हैं वो सब दोस्तों इस भरती में पार्टिसिपेट कर पाएंगे यहाँ पर दोस्तों आपकी जो रेली भरती होगे आप यहाँ पर दे सकते हैं असम रेजि मेंटल सेंटर हैप पी वेली सेलोंग में दोस्तो आपकी रेली बड़ती होने वाली है यजित दोस्तो आपका भी कोई डाउट होता कमेंट करेंब हो, आपके कमेंट कर जवाब मिल जाएगा असम के सभी जिलों के लिए तो यह भरती आई हुई है यदि दोस्तो आपका जिला भी नहीं आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने जैसे ही दोस्तो आर्व में कोई नई रेली भरती आती है जैसे अपडेट मिलती हैं आपको वीडियो के माध्य हम सब बता देंगे कि आपके जिले की भरती आ गई है दोस्तो वीडियो को जादा से जादा सेयर करें ताकि सभी को सही जानकर मिल पाए यदि दोस्तो आपको कोई डाउट हो तो कमेंड करें मिलती है नाक्ष वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में एतनाई जैहिन चे भरत